नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है। दोस्तों, हम आपको बता दें कि रोहित शर्मा ने चौथे टेस्ट मैच की दूसरी पारी में शतक लगाकर सहवाग और सचिन को काफी पीछे छोड़ दिया है। इस वीडियो में दोस्तों आपको चौथे टेस्ट मैच के बारे में पूरी जानकारी देंगे। उससे पहले दोस्तों आपसे छोटा सा निवेदन है कि आप एक बार वीडियो को लाइक जरूर कर दें, क्योंकि दोस्तों लाइक और शेयर करना ही हमारी मेहनत का फल होता है। चौथे टेस्ट मैच का तीसरा दिन पूरी तरह भारतीय बल्लेबाजों के नाम रहा। भारत ने दूसरी पारी में तीन विकेट के नुकसान पर 270 रन बनाए। भारतीय टीम पहली पारी में महज एक सौ इक्यानवे रनों पर सिमट गई थी, लेकिन दूसरी पारी में टीम इंडिया के ओपनर रोहित शर्मा ने शानदार शतक लगाकर मेजबान टीम की वापसी करवा दी। रोहित शर्मा ने 127 रनों की पारी खेली। आपको बता दें कि रोहित शर्मा ने पहली बार विदेशी सरजमी पर टेस्ट शतक लगाया है। आपको बता दें कि रोहित शर्मा छक्के से शतक लगाने में वीरेंद्र सहवाग और सचिन को काफी पीछे छोड़ चुके हैं। रोहित शर्मा ने सभी फॉर्मेट में अपने शतक और दोहरे शतक 10 बार छक्का लगाकर पूरे कर चुके हैं। कोई और भारतीय खिलाड़ी रोहित शर्मा के करीब भी नहीं है। रोहित शर्मा ने दो सौ छप्पन गेंदों का सामना करते हुए 14 चौके जबकि एक छक्के की सहायता से एक सौ सत्ताईस रनों की शानदार पारी खेली। भारतीय टीम ने दूसरी पारी में बानवे ओवर खेलते हुए तीन विकेट के नुकसान पर दो सौ सत्तर रन बना लिए। केएल राहुल ने 101 गेंदों का सामना करते हुए छह चौके जबकि एक छक्के की सहायता से छियालीस रनों की पारी खेली। राहुल के आउट होने के बाद पुजारा मैदान पर आते हैं और देखते ही देखते पुजारा ने भी एक शानदार बल्लेबाजी करते हुए 127 गेंदों का सामना करके नौ चौकों की सहायता से इकसठ रनों की पारी खेली। इंग्लैंड के गेंदबाजों की बात करें तो एंडरसन को केएल राहुल का विकेट मिला था, जबकि रॉबिन्सन ने एक ओवर में रोहित शर्मा और चेतेश्वर पुजारा के विकेट लिए।